आपका फैर मक्दम है डी एचे लहोर कैपिटन करनल शेखान शहीद टी ट्वेंटी कप में और यह मैच नमबर 6 है डी एचे राइजिंग स्टार्स बनाम खावर प्रॉपर्टी शामिल हुसान ने डॉस जीता राइजिंग स्टार्स का फैसा है कि वो पहले मैदान में उत्रेंगे बैटिंग के लिए शामिल हुसान को तीनिंग का आगाज करेंगे जो कप्तान भी हैं कि अलावा नजरें रहेंगी वहां मुल्हक पर एक और पास्तरायत उबरते हुए यह अपर्टीज की क्यादत तुनाय तजर्बा का कामरा साजित कर रहे हैं मुहमद पैदान ऐसे खिलाड़ी हैं जिने पिछले डिमेस्टिक सीजन और पीसल में परफॉर्म करते वे देखा वही मश्रफ और इर्फान न्याजी जो है यह मिडल और को सब्सक्रियत बखशेंगे तो पहली गेंद इस मुकाबले की शफल कर तुए आगया कर इतमाद के साथ खेला अब गेंद था और इसको पुल करना चाहते थे शॉर्ट फाइनल लग के फिल्डर से मिस फिल्ड और यह गेंद बॉंडरी के पार और यह लिजिए यह आज का पहला चाहका यह संसरी खेस शॉर्ट था खड़े खड़े इस गेंद को उचाल दिया अन दिया पिए इस गेंद को बॉंटरी के लाइन के बाहर फैंकर रंस तो छे मिले हैं लेकिन इतमाद बेपना हासिल हुआ है यहाँ पर फाही मश्रफ जैसे टेस्ट बॉलर को चक्का लगाते हुए नौजवान शामील हुसैन को बहुत शांदार फॉलो थू था एक और दिलका शिस्ट्रोक ओफ साइड में कोई फिल्डर अपनी जगा से हिल नहीं सका और फिर गेंद को टरन कर दिया फाइनल लग को मौका नहीं दिया चार रंस का और इज़ाफा संसर निखेज बैटिंग खास बात यह कि क्रिकटिंग शॉट खेल रहे हैं बोल्ट कर दिया इस बार अपनी इंस्ट्रम्स पर खेल दिया अराम ने लूज शॉट गेंज से दूर रहकर इस टियर करना चाहते थे इसे आफसाइड में और यह अपनी विगेट से गए जल्दी बहुत दूर थे बैट और पैट के दिम्यान बहुत गैप था और कदरे सुस्ती से यह शॉट खेला था अर हमने पिछले मैच में भी तौकवाट पर पूरा नहीं उत्रे और आज भी बगेर की रन बनाए वापिस जा रहे हैं अठारा पर पहला नुकसान डी एचे राइजिंग स्टार्स को उठा कर खेला और मिड ओफ को बिलकुल संभलने का मौका नहीं दिया शांदार शॉट इस वार यह अच्छा शॉट नहीं यह गेंद कद्रे रुक कर आई और सही तरह एक्जियूट नहीं कर सके पहले ही जहन मना लिया था कि उठा कर खेलना है तो इसलिए गलती कर गए और अपनी विगट से हाथ दो बैठे एक अच्छा आगास के बाद उसे गवा दिया है शामल हुसैन ने चांदार जबर्स शॉट स्कॉर कार्ट अपरार के जाने जाने से फाही मश्रफ के लिए मैज अच्छा नहीं रहा है अभी तक एक और चौका अपील और लपी डबली दे दिया विकेट असल के शाजे भटी ने अपरार की ज्यादा खुश दिखाई नहीं दे रहे हैं अपरार इस डिसीजन से लेकिन रमपायर का हत्मी फैसला के आउट उनको जाना होगा अपरार किशीवी तरीके से गेंद की फ्लाइट को और ऑफ दे विकेट छोड़ी स्पेंटिस को समझ नहीं पाए थोड़ा उपर लगा लेकिन विक्टर के बिलकुछ सामने थे और वो नज़र आ रही थी मेडल स्टंप मेडल रॉफ रमपायर का फैसला के आप आउट है त बड़ा जबरदस्ट कैच एर्फान खान न्याजी ने लेकर फाहम-ul-हक की एक स्ट्रॉग्लिंग इनिंग्स का खात्मा किया यौस पे इन गेंड की थी आगे गिरावा गेंड ऑफर किया लेकिन इतनी कुवत नहीं थी शौट में कुछ देर पहले गेंड इनकी पसलियों स जा टकराया था फाहम की इसलिए स्लोग शौट खेलना इतना असान नहीं था सोला गेंडों का सामना किया और सिर्फ पांच रंज बनाए और अब 45 पर चार विक्टेंग गवाकर मुश्किल में है डी-एचे राइजिंग स्टार्स गेंड हवा में और यहां कामरान साजिद थोड़े से सुस्ती से आये गेंड की उपर शाय तवक्व नहीं कर रहे थे के गेंड उनकी जानिब आएगा और यहां पर कैच हो सकता था जो चार रंज में तबदील हुआ पर फिर कट किया खराब गेंड बाजी शाजेब की पर पूर अंदास से जाजेब ने जवाब दिया तवातिर से दूसरी बाउंडरी डी-एचे राइजिंग स्टार्स के लिए और यह गेंड मिल गई है जहाजेब को और जाएगी सीडी बाउंडरी लाइन के पार यह इसमें जरह भी सोचने की जरूरत नहीं है छे रंज का इशारा शाजेब की जानिब से यहां जबर्दस्ट शाट जहाजेब की लेकिन यह बड़ा खराब बॉल था इसके बिलिए बिल्कुल तयार थे जहाजेब इसको सीधा केले फेंस को क्लियर किया एक मरतबा फिर यह गेन मिडल स्टम पर फैंकने की कोशिश की और उतने ही जोरदार अंदाज से इस गेन को मिदान से बाहर फैंका पहले शाट से भी ज्यादा बेहतर यह दूसरा चखका जहाजेब का एक खराब गेंदवाजी सुदेश की एक मरतबा फिर फ्लाइट डिलिवरी थी लेकिन ये बिल्कुल जोन में कर गए जहाजेब के तैयार थे एक मरतबा फिर इसी किसम की गेंद के लिए और लॉग ऑन फैंस क्लियर किया और यह दूसरी जानी विकेट तैयब अक्रॉस दे लाइन खेल गए और शाजेब भटी ने उनको चलता किया इस तरह विक्टेंग गिरने का सिलसला जो आज अरम से शुरू हुआ था वो अभी तक जारी है बेलकुल गेंद के इर्द गर्द खेल गये थे यह अच्छा तरीका नहीं है लेफट टाम स्पिनर से निमटने का तैयब आरे से जो उमीदें थी वो पूरी नहीं हो सकी उनने मनाए च्छे सदतर पर पांच कि पचास चका हुआ बड़ा शांदार और रिवर्स स्वीप के जरी है तो यह कि यूनिक यह इंप्रोवाजेशन है और यह कौन थचका लगा है अब डिएचे राजिंग स्टार को एक और काम्याबी हासिल इस बाल अली थे पिक आप शॉर्ट पिक आप शॉर्ट फीलर है लेकिन गाप में बॉल गया है चार रंस के लिए चेंज ओफ पेस मामून और रियास का और इसको जज़ करने में काम्याब हुए हुनैन शाह यह बहतर है लेकिन फीलर मौजूद है तूसरे रंकी कॉल अच्छी रंइंग है चास हो सकता है जी हाँ पहुंच नहीं पाएंगे आउट हो गए जासे चाली संस तक पहुंच क्योंकि आखरी डेड़ ओवर में ये बहुत डेमेज कर सकते थे फ्लिक अफ दो रेस्ट यहाँ पर जहांजेब नवीद का और बड़ी जबरदस्त फिल्डिंग एफ़ड डीप मिडविकेट के फिल्डर की जानेब से और कीपर ने भी बड़ा अच्छा कलेक किया और उसक 223 साथ विक्टो के नुकसान पर आउट सीदा फेजान के हाथ में हम आउट होते हुए मामून की 30 जबरदस्त गेन बाजी मामून रियास की एक परत्बा फिर अब की बार चेंज आफ पेस था स्लोव बॉल थी और इन फिल्ड को क्लियर नहीं कर पाए मिड़ आफ पर फेज सान रियाज ये काफी तजर्बा कर खिला रही हैं कैच लेकर हम की इनिंग्स का खात्मा किया दो रन बना पाए हम द्याकत 126 पर आट सिंगल हो जाएगा चांस है डिरेक्ट रो आउट हो जाएंगे थर्ड एंपाइर विजानी की सुद्ध भी नहीं पड़ेगी श्योसर प्रजा को डिरेक्ट रो हमेशा ही डेंजरेस होती है एक और विकेट हासिल किये फैसल भटी ने अपनी टीम के लिए जा डिरेक्ट हिट जरूरी थी फिल्डर ने गेंट को गैधर किया और कुल्ड कोशिश की जरूर पहुचने की लेकिन काम्याब नहीं हो पाए बिलाल अख्तर गेर कोई रन बनाया उट हुए 126 नो विक्टो के नुक्सान पर वादची एक और चाहंस है एक और रन उट हो सकता है जी हम अब तो उन्होंने गवारा भी नहीं किया के वापस पहुचे और इसके साथ ही इनिंका भी अख्तताम हुआ आखरी दो रन उट्स की बदावलत 126 रन पर टीम धेर हो गई कोई सलमान कादर जो कि कोच है ज्यादा खुश नहीं होंगे इस परफॉर्फॉमंस से 126 रन एक सो सताइस रन इन फाक्ट शामिल हुसान ने बड़ी अच्छी इनिंक्स शुरू की थी कि साथ लेकिन उसके बाद बैटिंग में इसमार हुई सिफर पर आउट हुए अरहम अ को खुन स्पेलिक और अलियस फन और हसना ने इनका साथ दे कर इस बात को यकीनी मनाया कि टीम सौस ते आगे निकल जा यह राइजिंग स्टार्स की टीम जिसकी वजह मामून और्रियास का पहला तबाकुन स्पेल था और उसके बाद शाजेब भटी ने दोनों हाथों से ल अधियास का लिए अधियास का वेल्कम बैक डियाचे राइजिंग बना खावर प्रॉपर्टीज दूसरी निंग सखेल शुरू होने को है खावर प्रॉपर्टीज की बॉलर्स ने स्टिर्फेक्स 25 तक महदूद किया हुनाएं शाब उनके सामने है सुदैस यहां उचा शॉट के लाज सुदैस ने फील्डर है इसको एलेक पर और उनने सर कर लिया बाउंडी राइडर को पहला च्छका उनने टाइम किया स्विंग के साथ ही शॉट एक्जेक्यूट करने में कामयाब हुए सुदैस यहां ज्यादा कुवत नहीं थी पूरा बल्ले को गुमाया भी नहीं था सिर्व इसको प्लेस की और गेंड हवा में गया इस बार कॉर्ड बियाइंड बगार फुट वर के ड्राइव करने चले गए गेंड बाहर से बाहर स्विंग हुई और इस साउट सैड एज़ को बड़ी खुशी के साथ हासिल किया विगेट की बरने ये बड़ी कामिया भी है जो हुनैन शाने दिलवाई आगे गिरावा गेंड ये हवा में भी स्विंग हुआ और विगेट को पढ़ने के बाद भी खड़े खड़े इसको खेलना चाहते थे और इस असना में अपनी विगेट गवादी मुहमद फेजान ने नौर एंस पर प अच्छा इस्तिमाल किया उन्हें बॉलर की रफ़तार का शांदार एक और चौका एक बार फिर ला जवाब टाइमिंग और ये दीदा से अंदाज साब ऑफसाइड स्ट्रोक खेलने का हॉम दा शाट इस बार फ्लैट बैट के साथ खेला और सुदैस ने च्छका लगा दिय इतनी कुवत है इनके बाजूओं में कि ये गेंड सीरा बॉंडरी लाइन के बाहर जाकर गिरा हवा में खेला फाहम ने कोशिश जरूर की थी खासा उचले थे लेकिन गेंड गेंके रफ़ता ज्यादा तेज सी इसरा फ्री हिट को काम मिलाए और चार रन हासल किये फाइक ने अब पैनोवा खुब्सूरत शॉट इस शांदार शॉट फाइक की जानब से चार रन्स के लिए शो करता है कितना टालेंट है इस प्लेयर में बोल कर दिया अच्छा कमबाक उन्हें इंशा की जानब से जोगा खाने के बाद अच्छी क्लेवर स्मार्ट बॉलिंग उन्हें इंशा की जानब से ड्राग ऑन हुए इंसाइड एजुआ बोल्ड हो गए फाइक ख्रफतार में रदो बदल किया ओफस्टम के बाहर गेन थी बैक अफ दे हैंड इसको थर्ड मैन की जानब गाइड करना जा रहे थे इंसाइड एजुआ और गेन दस चंप्स में जा लगी अफी एक्साइटेड और खुश दिखाई दे रहे हैं अन्हेंशा और दूसरी काम शांदार रिजल्ट चार रंज के लिए 120 की जानब से बड़ा शॉट स्वीप शॉट शांदार कोई मौका नहीं किसी भी फिल्डर के लिए क्योंकर यह चला गया ओल दो वे छे रंज के लिए इजी पिकिंग्स है बैक्टर के लिए डाउन उन नी और स्क्वेर लेग रीज शॉट फिल्डर के उपर से फाहम देखते रह जाएंगे चार रंज के लिए और चौका सुदेश के लिए आउड़ो दना चाहिए आउड़ो दना चाहिए ठीहां असानी से यह कैश ले लिए है लिटल टू लेट मेबी लेकिन विकेट्स इस वाट मैटर एक और विकेट हासल किया लिए सफंद का अच्छा कमबाक इस ओवर के अंदर रंज भी रोके और विकेट भी हासल की यह यह खराब सेलेक्शन ऑफ शॉर्ट थी छोड़के वॉल किया थोड़ा एर दिया इस वॉल को एक रॉस से लाइन खेलना जा रहे थे और रेगुलेशन कैश दाइरे के अंदर मौजूद फिल्डर के लिए अली अस्वन ने बिला आखिर काम्याबी दिलाई डिएचे राइजि मौहमद सुदेश 27 रंज बनाकर आउट यह उचा स्टोक है आउट होने का खत्रा है दीजिये नीची आए और एक स्टेट फावर्ट कैश लिया गया तो इस तरह एक और विकेट गिरी है और इस बार बिलाल अक्तर को काम्याबी हासिल हुई है अगेंज अटर्न शॉर्ट खिलने के लिए गया च्छका लगाने की नाकाम कोशिश ही अच्छा हाई कैच लिया लॉगन बाउंटरी पर अरहम नहीं और यह जोर्दार शॉर्ट खेला है फाहीम ने और यह गेंट बहुत दूर जाएगा ऐसे ही शॉर्ट की तुको की जाती है फाहीम अश्रफ से और जो इन इक्सपिरियंस के हम बात करते हैं यह यंग साइड है वो ऐसे क्रेंच मॉमेंट्स में ही आपको पता चलता है और यह एक और जोर्दार शॉर्ट है उस्मान का बिल्कुल उसी जगा पर गिरा है जहां इसे पहले शॉर्ट केला था माज ने पहले तीन ओवर बहुत अच्छे किये लेकिन इस वर इस ओवर में दो दफा उस्मान ने ने मिदान से बाहर फैंका है जा बहुत ही मुँ में बॉल कर दिये एक बार फिर इन इक्सपिरेंस गुगली किये बड़ा शॉर्ट बहुत ही बड़ा शॉर्ट ग्राउंड से बाहर एक और च्छका अस्मान खालिद के नाम रहे गाई यह तीसरा च्छका तूसरे ओवर के अंदर उस्मान का ये तोड़ उन्हें मिल गया और इस गेन को पूरी कुवत के साथ ये देखिए अपनी जगली टांग है उसे क्रॉस करते हैं और ओन साइड पर खेलने की कोशिश करते हैं एक बार फिर इस बार लेकिन ज्यादा एलेवेशन नहीं है फिलर मौजूद है एक और विकेट बिलाल अख्तर के नाम क्या थोड़ी देर होगी एक बार फिर यही सवाल करूँगा मैं लेकिन विकेट्स हासिल करते हुए राइजिंग स्टार के बालर बिलाल अख्तर ने इ कैद हुआ और बॉल्ड कर दिया इस दफ़ा यही कहा जा रहा था कि यह टीम मुकाबले से उट नहीं होई और बिलाल अख्तर ने अपनी तीसरी विकेट हासिल कर ली फैसल जो अभी आये थे अब उन्हें वापिस जाना होगा च्छटा नुक्सान है बोल करती है आप शांदार बॉलिक बिलाल अख्तर की चाने उसी ओवर का इंतजार था जिसमें 11 में दो से ज़ादा विकेट तो दो बिलाखट ने इस ओवर में हासल कर ली है यह bड़ी विकेट हासल की है फ़ही मश्यरफगी और अमाजिन कीजिए कितना अब बड़ा दिल हो गया वागा इस बॉलर का फ़ही मश्यरफ को उड़ करने के बाद बिल कुल ही बीत हो गय, बिलकुल रीडी नहीं कर पाए बड़ी विकेट आसल की है ये तेज गेन थी फ़ही मश्रफ बिलकुल इसको समझ नहीं पाए आउन पर खेलना चाहते थे और गेन उनकी ओस्टम को उड़ाती हुई चले गई बगेर की रन बनाए फ़हीं वापस जाएंगे साथवान नुकसान एक सो नो रन्स पर खावर प्रॉपर्टीज को और अब ये मैच किसी भी जानिब जा सकता है बाल कर दिया और यही विकट की तलाश दी तीस्वे विकट बिलाल अख्तर ने राइजिंग स्टार्स को इस मैच में वापसी करवा दी है इन फाक एक कमांडिंग पॉजिशन में डाल दिया है इस मेडन फ्री विकट ओवर ने एक शांदार स्पेल बिलाल अख्तर के जानिब से क्या बात है कमाल बालिंग ये खेर ममूली बालिंग है इस नौजवान लेक्स पिनर की जानिब से पांच विकटे हासल की सजदा शुक्र अदा किया और कोई ये छोटी विकटे नहीं थी फही मश्रफ हो तजर्बकार कामरान साजिद हो बिलकुल भी रीड नहीं कर पाए कामरान इस गेंड को बैट और पैड में गैप बना और ये गेंड स्टम से टकराने के बाद बिलाल अख्तर की खुशी दीदनी है और इस नौजवान क की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है पीछे हटे सीदा केले फील्ड को क्लियर करने में कामियाब हुए ये बड़ी डिसाइसिव बाउंडरी शाज़े भटी की जानिव से बिलकुल ये एक जोरदार जनाटेदार ड्राइब सी ऑफसाइज पर और मच्रिक्वाइट थी कदमों का इस्तमाल किया फैंस को क्लियर कर जाएगी ये गेंड जवर्देस शक्का शाज़े भटी के जानिव से और बड़ा बेतरीन अंदाज में इस गेंड का इखताम किया शाज़े भटी ने बिल्कुल ना वो कॉन्फिडेंट थे रहम ने गेंड को जरा एर दी काफी आगे किया और उस जगह पर फेंका जहां पर शाज़े बेंटिसिपेंट कर रहे थे बिल्कुल बैट के दिमानी हसे से लगता हुआ ये टावलिंग चका तो एक शानदार अंदाज से ये फातिहा परफामेंस ट्रीफ पाइक पट्रीश बनाए तारिक नवाज ने अठावर बनाए इसके लावा हुनेंच शाने पैंटीस रंदेकर दो विक्टें हासित की अली असवन ने भी चार ओवर में चोबीस रंदेकर एक खिलाडी को आउट किया और इसके लावा हुनेंच शाने ज्यादा इंपक्ट नहीं दिखा सका। हाजिल की विसाइड तरशान में एक विक्ट हासित की रंद बना कि खावर पॉपर्वर्टीज ने 133 से बना लिए आठ विक्ट्रक निर्सान पर स्टैंड आउट रहे हैं सुदेश जिनका जिकर किया 27 से बनाए 5 बंट ने 25 उस्मान खालिब ने 18 जबके बलाल अक्तर ने हिजाबगार परफॉपर्फॉर्मंस ने 5 पर 14 इन 4 ओम उवर्ट तो तो तरह थावर परफॉर्मंस ने इसमाच को दो जो से जीत लिया झाल